It means 74 zeros इसमें सीरीज में आएंगे लास्ट में। तो ये था हमारा मेथड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, two into four into six into eight. अब ये जो सीरीज हमारे पास है यहाँ पे, ये सीरीज कंटिन्यू सीरीज नहीं है, ठीक है। तो कंटिन्यू सीरीज नहीं है तो हमें ऐसे ऐसे सोल्व नहीं कर सकते इसको। तो कंटिन्यू अगर नहीं है तो हमें इसको कंटिन्यू बनाना पड़ेगा। कैसे बनाएंगे? ये सारे नंबर आपके पास कैसे दिख रहे हैं, देखिए ये है इवन नंबर्स। तो इवन नंबर्स यहाँ पे अगर हम टू इसमें से कॉमन निकाल लेंगे, टू इंटू वन है ये, यहाँ पे फोर को हम कैसे लिख सकते हैं टू इंटू टू, सिक्स को आप कैसे लिखेंगे टू इंटू थ्री, यहाँ पे आप कैसे लिखेंगे टू इंटू फोर, इसको आप कैसे लिखेंगे टू इंटू फाइव और so on up to two into one twenty, ठीक है। सबका हाफ हाफ हो जाएगा। यहाँ पे टू इंटू सिक्स तो यहाँ फोर्टीन होगा, वहाँ पे क्या आएगा टू इंटू सेवन। तो सब में से अगर टू टू कॉमन निकालेंगे हम, सब में से टू कॉमन निकालेंगे तो आपके पास अंदर में क्या बचेगा one into two into three into four up to, up to कहाँ तक आएगा टू फोर्टी को हम लिखेंगे टू इंटू वन ट्वेंटी, तो ये आ जाएगा वन ट्वेंटी। बट बाहर कॉमन अकेला टू नहीं आएगा, ये ध्यान रखना आपको। बाहर में अकेला टू कॉमन नहीं आएगा, बाहर में कितने टू कॉमन आएंगे, यहाँ पे हर एक टर्म में से टू कॉमन आ रहा है। देखिए यहाँ भी टू कॉमन आएगा, यहाँ भी टू, यहाँ भी टू, और कितने टू कॉमन आए यहाँ पे वन ट्वेंटी टर्म्स है यहाँ पे, तो वन ट्वेंटी यहाँ पे आ जाएगा। तो two raised power of one twenty, one twenty two बाहर कॉमन आ गए, तो टू वाला तो हमें देखने की ज़रूरत है ही नहीं, ठीक है। तो क्योंकि टू तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बार रिपीट हो चुका है। अब बस हमें देख लेना है कि फाइव, फाइव जो हमारा है वो एज ए फैक्टर कितनी बार इस सीरीज में आया है। तो वन ट्वेंटी को आप डायरेक्ट डिवाइड करिए फाइव से, ठीक है। डायरेक्ट अगर डिवाइड करेंगे तो आप इस मेथड से भी कर सकते हो और इस मेथड से भी। तो कितना आएगा देखिए, यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फोर आया, यहाँ भी ट्वेंटी फोर। इसके बाद फाइव से डिवाइड करेंगे तो फाइव से डिवाइड करने के बाद कितना आएगा फोर, ठीक है। अब फोर यहाँ पे इससे छोटा है देखिए फाइव से, तो इसको डिवाइड नहीं कर सकते, तो यहाँ भी यहीं छोड़ देंगे। तो किस किस को ऐड कर देंगे ट्वेंटी फोर प्लस फोर, हमारे पास आ जाएंगे ट्वेंटी एट टाइम्स क्या आया ये फाइव, फाइव आया ट्वेंटी एट टाइम्स। तो टू, टू तो है वन ट्वेंटी टाइम्स तो ऑलरेडी यहीं पे है, और इसमें भी होगा टू बहुत टाइम्स। तो कितने जीरो हो जाएंगे यहाँ पे ट्वेंटी एट जीरोस, ठीक है। तो ये जो हमारे पास सीरीज है इसमें ट्रेलिंग जीरोज की संख्या होगी ट्वेंटी एट। ये था हमारा सेवेंथ क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ten into twenty into thirty into forty into fifty up to one thousand. अब यहाँ भी कंटिन्यू सीरीज नहीं है, तो कंटिन्यू सीरीज अगर नहीं है तो क्या करेंगे, इसको कंटिन्यू सीरीज बनाएंगे। बनाएंगे कैसे, अब की बार देखिए यहाँ पे इवन नंबर नहीं है, तो क्या कॉमन निकालेंगे, टेन इंटू वन होगा ये, ये क्या होगा टेन इंटू टू, ये क्या होगा टेन इंटू थ्री, ये होगा आपका टेन इंटू फोर, ये हो जाएगा टेन इंटू फाइव और ये होगा कितना, टेन इंटू हंड्रेड। तो सभी में से टेन टेन कॉमन निकल रहा है यहाँ पे, ठीक है, हंड्रेड तक। तो अगर सभी में से टेन कॉमन निकलेगा मीन्स कितनी टर्म्स तक, टेन रेज पावर हंड्रेड यहाँ पे ऑलरेडी आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे अंदर क्या बचेगा आपका, one into two into three into four into five. देखिए यहाँ पे बच्चों क्या गलती करते हो आप कि यहाँ पे अकेला टेन कॉमन मत ले लेना, बस वो प्लस वाली टर्म्स में होता है कि अकेला टेन कॉमन ले लेंगे हम। जैसे मान लीजिए अगर यहाँ पे प्लस होता सभी के बीच में तो आप यहाँ से टेन कॉमन निकाल सकते हो, बट यहाँ पे मल्टीप्लाई है। मल्टीप्लाई का मतलब क्या होगा कि ये सारी टर्म्स, ये सारी टर्म्स मल्टीप्लिकेशन में, ये सारी टर्म्स मल्टीप्लिकेशन में अगर होगी तो हर एक टर्म से टेन कॉमन निकलेगा, और हर एक अगर टर्म से टेन कॉमन निकलेगा तो टेन हंड्रेड टाइम्स वहाँ पे कॉमन बाहर निकाला है हमने। तो हमने यहाँ पे लिया ten raise to power of hundred, और तब हमारे पास अंदर बचेगी कंटिन्यू सीरीज वन टू हंड्रेड। अब आप इसको इजीली सोल्व कर सकते हैं। जो बाहर में जो नंबर हमारे पास है टेन, टेन को अगर फैक्टराइज करेंगे तो टू इंटू फाइव होता है, means two into five raise to power of hundred. अगर इसको आप लिखना चाहिए तो टू की पावर भी हंड्रेड होगी और फाइव की पावर भी हंड्रेड, ठीक है। ये मैं आपको बस समझने के लिए बता रहा हूँ कि यहाँ पे टू और फाइव हंड्रेड टाइम्स है तो जीरोज भी हंड्रेड टाइम्स हो जाएंगे। वैसे तो यहाँ पे देखिए टेन की पावर डायरेक्ट हंड्रेड दी हुई है तो आप समझ ही सकते हैं कि जीरो यहाँ पे लास्ट है यहाँ पे, और हंड्रेड अगर इसकी पावर है तो हंड्रेड जीरोज तो यहीं से आ गई, ठीक है। तो इसको आप ऐस-, ऐसे करके देखने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे तो आप डायरेक्ट पता कर सकते हैं कि टेन की पावर अगर हंड्रेड दी हुई तो हंड्रेड जीरो तो यहीं पे आ गई। और यहाँ पे जो हमारे पास सीरीज है कंटिन्यू, उसमें कितने जीरो आएंगी, बस नंबर ऑफ फाइव्स कैलकुलेट कर लेने हमें। और नंबर ऑफ फाइव कैसे कैलकुलेट करते हैं आप कंटिन्यू सीरीज में, उसको डिवाइड करिए उससे फाइव से, डिवाइड करने के बाद अगेन फाइव से डिवाइड करिए तो यहाँ पे आएगा फोर, कितना आ जाएगा देखिए four is smaller than five so it can not be divided by five. तो यहाँ पे बस twenty plus four twenty four zeros, twenty four zeroes आएंगे इस कंटिन्यू सीरीज में वन टू हंड्रेड। ट्वेंटी फोर यहाँ पर है और हंड्रेड यहाँ पर है, तो टोटल जीरो कितनी हो जाएंगी, hundred plus twenty four, one twenty four zeros will be the number of trailing zeros in this series. तो I hope आप लोग ये इंजॉय कर रहे होंगे और कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ रहा होगा। ये अच्छे से समझाने के लिए मैंने आप लोगों के लिए काफ़ी क्वेश्चन यहाँ पे दिए हैं कि कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो आइए ये एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। यहाँ पे भी देखिए सीरीज़ रेगुलर नहीं है हमारी, तो पहले सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। सीरीज़ को कंटिन्यू करने के लिए देखो यहाँ पे क्या कॉमन निकालेंगे, सीरीज़ को देखते पता चल रहा है हमें कि इसको यहाँ पे हम लिख सकते हैं फाइव इंटू वन, इसको हम यहाँ लिख सकते हैं फाइव इंटू टू, इसको लिख सकते हैं फाइव इंटू थ्री, ऐसे ही आप इसको यहाँ पे लिख सकते हैं फाइव इंटू हंड्रेड। तो देखते पता चल रहा है आपको कि क्या कॉमन निकलेगा अब की बार, फाइव, और फाइव कितनी टाइम्स कॉमन निकलेगा, हंड्रेड टाइम्स। ओके, क्योंकि हंड्रेड टर्म्स है और अंदर आपके पास कंटिन्यू सीरीज कहाँ कहाँ तक की बचेगी, हंड्रेड टाइम्स, ठीक है। अब की बार आपको ध्यान देने वाली बात यह है आपके पास कि हंड्रेड यहाँ पे बाहर फाइव की पावर है, ठीक है, फाइव की पावर हंड्रेड बाहर है, तो यहाँ पे हमें देखनी है टू वाली भी काउंट करनी पड़ेगी कि टू, टू की पावर कम तो नहीं है कहीं पे, ठीक है। तो जो अंदर भी ये पावर बची हमारे पास, मीन्स ये सीरीज़ बची वन टू हंड्रेड तक की, यहाँ पे देखेंगे कि टू कितनी बार यहाँ पे रिपीट हुआ है और फाइव कितनी बार रिपीट हुआ है, एज ए फैक्टर की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। तो हंड्रेड में अगर हमें टू का फाइंड आउट करना है कि टू कितनी बार रिपीट हुआ है, तो उसको डिवाइड करेंगे फिफ्टी से, सॉरी उसको डिवाइड करेंगे टू से, तो हमारे पास आएगा फिफ्टी। जैसे यहाँ पे अगर हम डिवाइड करते हैं तो ये फिफ्टी आया। अब इसको क्या करते थे हम फिफ्टी को यहाँ पे लेके आते तो फिफ्टी को टू से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा ट्वेंटी फाइव। यहाँ भी आप टू से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा। यहाँ दोबारा अगर ट्वेंटी फाइव को डिवाइड करेंगे टू से तो ट्वेल्व आएगा। और तब तक हम करते रहेंगे जब तक कि टू से कम ना आ जाए ये नंबर, ठीक है। फिर ट्वेल्व को टू से करेंगे तो ये सिक्स आ जाएगा आपके पास। उसके बाद सिक्स को जब आप करेंगे टू से तो आपके पास थ्री आ जाएगा, फिर थ्री को अगर करेंगे तो वन आ जाएगा। यहाँ पे भी आप ऐसे करते रहेंगे बस। अब वन को आप नहीं कर सकते यहाँ पे टू से, ठीक है, क्योंकि वन टू से छोटा आ गया। अब ये जो नंबर आए हमारे पास इन सबको ऐड कर देंगे हंड्रेड को छोड़ के, ठीक है। तो fifty plus twenty five twelve six three one, यहाँ पे भी ये सारे नंबर है ट्वेंटी फाइव और फिफ्टी ऊपर है, fifty twenty five twelve six three one. Add करने के बाद आपके पास आ जाएगा ये seventy five, seventy five plus twelve eighty seven, eighty seven plus six ninety three, ninety six plus ninety plus one ninety seven. तो टोटल यहाँ पे टू आ जाएगा कितना, ninety seven times, okay, ninety seven times. और, अ, फाइव कितने टाइम्स होगा? अब देखिए फाइव बाहर में हंड्रेड टाइम्स तो ऑलरेडी है और अंदर भी यहाँ पे कुछ होंगे हंड्रेड में, यहाँ पे वन टू हंड्रेड तक कितने जीरोज होते हैं, twenty, sorry twenty four times यहाँ पे आपके होते हैं फाइव, वन टू हंड्रेड तक की कंटिन्यू सीरीज में। ऑलरेडी हंड्रेड बाहर है तो one twenty four times five repeat होगा। तो फाइव वाला की बार यहाँ पे ज़्यादा बार रिपीट हो रहा है, बट हमें यहाँ पे कम वाला यहाँ पे वो कंसिडर करना है। तो टू कम टाइम यहाँ पे रिपीट हुआ नाइन्टी सेवन टाइम्स, तो कितने जीरो होंगे इस सीरीज में, यहाँ पे आपके पास जीरो हो जाएंगे नाइन्टी सेवन जीरो। तो आपको ध्यान रखना है कि कौन सा नंबर कि कम बार रिपीट हुआ है, कौन सा नंबर ज़्यादा बार रिपीट हुआ है, सीरीज को देखते आपको पता चल जाएगा। तो ये यहाँ पे आप इस मेथड से भी कर सकते हैं और इस मेथड से भी कर सकते हैं। सिंपल है बिल्कुल, एलसीएम हम सिक्स क्लास से करते आ रहे हैं। नंबर को उस नंबर से डिवाइड करते रहिए बस। तो हंड्रेड को टू से किया फिफ्टी आया, फिर उसके बाद ट्वेंटी फाइव, फिर ट्वेल्व, फिर सिक्स, फिर थ्री और फिर वन।
ठीक है, इसको फिर ऐड करके लिख देंगे seventy five, seventy five, eighty seven, ninety three, ninety six, ninety seven. Okay, next question देखिए, यहाँ तक देखिए अब तक हम करते आ रहे थे, यहाँ पे अब तक हम करते आ रहे थे मल्टीप्लाई वाले क्वेश्चन, ठीक है, बीच में, और यहाँ पे आ गए हमारे सम वाले क्वेश्चन। तो अब हमें देखना है यहाँ पे कि सम और मल्टीप्लाई में डिफरेंस क्या है। देखिए इसको अगर हम ऐड करेंगे, इसको अगर हम ऐड करेंगे यहाँ पे वन थाउजेंड और वन हंड्रेड को, तो ऐड करने के बाद देखिए कितना आया, double one double zero. Means add करने के टाइम जो कम जीरो रहेंगे उतने ही जीरो फाइनल इसका जो सोल्व करने के बाद होगा वो जीरो आएंगे। तो यहाँ पे टू जीरो, यहाँ पे थ्री जीरो है, तो कितने जीरो है लास्ट में सोल्व करने के बाद, टू जीरो। ये समझाने के लिए मैंने इतना सिंपल से यहाँ पे क्वेश्चन लिया था। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे ये जो नंबर है इसमें लास्ट में कितने जीरो होंगी, टू सिक्सटी जीरोस, बट यहाँ पे ओनली सिक्सटी जीरो होंगे, ठीक है। तो टोटल इसको सोल्व करेंगे, मतलब दोनों को ऐड करने के बाद लास्ट में कितने जीरो बचेंगे हमारे पास, सिक्सटी जीरोस। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, number of trailing zero sixty zero. मतलब यहां पे मैं आप लोगों के लिए लिख देता हूं, in case of addition minimum value of zeros will be considered, ठीक है। मिनिमम मीन्स कि जो नंबर में मिनिमम जीरो रहेंगे वो कंसीडर करेंगे, और मल्टीप्लिकेशन के केस में क्या रहेगा, मल्टीप्लिकेशन के केस में क्या रहेगा, वो, वो जो जीरोज रहेंगी वो जीरो ऐड हो जाती हैं, ठीक है, जीरोज will add up. ये आप लोगों को ध्यान रखना है। यहाँ पे भी आप बहुत सारे बच्चे गलती कर देते हैं कि प्लस वाले केस में भी इन दोनों को ऐड करके यहाँ पे लिख देंगे, ऐड करके अगर लिख दे तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऐड वाले में कम जीरो रहेंगे उनको आप यहाँ पे आंसर के तौर पे लिख देंगे सिक्सटी जीरो, तो सिक्सटी जीरो यहाँ पे आंसर आ जाए। अब देखिए फैक्टोरियल वाले क्वेश्चन भी आते हैं,
इसके आगे वाले क्वेश्चन हम नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे। So stay tuned, thank you.